दर्बारी और शॉल ये अकबर विल्बर की कहानी हो में से एक छोटी सी कहानी है जो हमें अच्छा सबक सिकाती है बिर्बल जो अकबर राजा का एक दर्बारी था वो बहुती होश्यार था एक दिन और वो राजा का बहुत फेवरेट भी था इसी लिए दूसरे दर्बारियों को उससे जलन होती थी एक दिन बाकी दर्बारियों ने अगबर राजा से कहा महराज बिर्बल अकेला ही इंटेलिजेंट नहीं है वो अकेला ही वोश्यार दर्बारी नहीं है आप हमें कोई मोकाई नहीं देते हमारी वोश्यारी साबित करने का एक बार हमें मोका तो देखे देखिए फिर हम भी आपको दिखाएंगे कि हम भी होश्यार है राजा को बहुत गुस्सा आया लेकिन उसने अपना गुस्सा काबू किया और फिर बोले जाओ दो मिटर लंबी शौल लेके आओ फिर दर्बारी भागते हुए शौल लेके आया जब वो लोटे तो उनों ने देखा कि राजे बिख्तर पे लेते हुए थे फिर राजा ने कहा कि ये शौल मेरे बदन पे धब दो कि मेरी मेरा पूरा बदन धब जाए राजा बहुती लंबा था दो मिटर शौल राजा को पुरी तरह से धप नहीं पा रही थी दर्बारियों ने बहुत प्रयास किया लेकिन उनसे नहीं हुआ फिर बिर्बल वहाँ पे आया फिर अकबर राजा ने बिर्बल से कहा बिर्बल ये शौल मुझे पर ऐसे डालो कि मेरा पूरा बदन इससे धब जाए फिर बिर्बल ने कहा कि ठीक है महाराज लेकिन इसके लिए आपको अपने बुटने थोड़े अंदर लेने होंगे फिर राजा ने बिर्बल ने जैसा कहा वैसे किया जब राजा ने अपने गुटने अपने पेट की तरब थोड़े अंदर लिये तो शौल राजा को पूरी तरह से बैट गई और राजा पूरी तरह से धब गया इस तरह अपबर को बिर्बल से बहुत गर्म मैसूस हुआ राजा ने कहा पी देखो बिर्बल ने फिर से एक बार अपनी होश्यारी का प्रदर्शन किया और मुझे एक बार फिर गर्म मैसूस दिलाया थेंक्यू पर वचिंग कोन आप लॉन बाइशार बी प्लीज लाइक शेर और सब्स्क्राइब झाल